Hello everyone, welcome to Dr.rakesh physiotherapy. Myself Dr.rakesh sah from Dr.rakesh physiotherapy clinic khutauna। आज बात करेंगे पांच मिस्टेक और कॉजेज ऑफ knee pain. ये पांच मिस्टेक और कॉजेज मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हमारे ही गलती के कारण हमारे नी में पेन आता है। Daly activity में ये पांच मिस्टेक हम लोग रोज़ करते हैं जिसके वजह से हमारे नी में पेन आता है। ये पांच मिस्टेक कौन सा है ये जानने के लिए हमारे वीडियो को पूरा देखें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें। जो हमारा फर्स्ट मिस्टेक है उसमें हम लोग चलते चलते मिस्टेक कर देते हैं। कैसे? तो जैसे कि हम लोग walking कर रहे हैं, अगर हमें मुड़ना है तो मुड़ने के टाइम पे हम अपने अपर बॉडी को मूव कर लेते हैं, घुमा लेते हैं। जो हमारा नीचे पैर फिक्स होता है जहाँ वहीं रहता है। तो ये मिस्टेक है, ये नहीं करना चाहिए। अगर आपको चलते चलते घूमना है तो अपने पैर को सही से पूरा बॉडी और पैर दोनों एक साथ उठा करके घुमाना चाहिए। अगर आप एक साथ बॉडी और फुट का मूवमेंट नहीं करते हैं, इस तरह से रोटेट कर देते हैं, अपर बॉडी को रोटेट कर दिए और नीचे हमारा पैर फिक्स्ड है, तो ये मिस्टेक है, ये आपको नहीं करना है। ये करने से आपको जल्द ही नी में पेन आ जाएगा, क्योंकि जब हम अपर बॉडी को मूव कर लेते हैं, हमारा पैर नीचे फिक्स रहता है, तो हमारे नी ज्वाइंट पे इस तरह का मूवमेंट होता है, ट्विस्टिंग मूवमेंट होता है, जिसके वजह से हमारा लिगामेंट स्ट्रेच होता है और हमारे मिनिस्कस पे रिपीटेशन मूवमेंट के कारण फ्रिक्शन होता है। तो इसके अगर आपका इस तरह का हैबिट है तो ये गलत है, इस तरह का हैबिट नहीं होना चाहिए। आप अपने बॉडी और पैर दोनों एक साथ मूवमेंट करें और अपने जॉइंट का ख्याल रखें। जो हमारा सेकेंड मिस्टेक है उसमें हम लोग क्या करते हैं, इस तरह से बैठ जाते हैं। बैठने के बाद अपने पैर को मोड़ लेते हैं। इस तरह से मोड़ने के बाद जो हमारा जॉइंट है वो हाइपरफ्लेक्शन में आ गया और जॉइंट की जो लिगामेंट है, मसल्स है, वो पूरी तरह से स्ट्रेच हो रहा है, बार बार इंजर्ड हो रहा है। और उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, कई बार पैर को इस तरह से ऊपर भी चढ़ा लेते हैं। तो इस तरह से ऊपर चढ़ाने पे जो हमारे जॉइंट है उसमें इंटरनल रोटेशन हो रहा है, जिसके वजह से लिगामेंट पे और जोर बढ़ गया। जो हमारे मीडियल साइड के मिनिस्कस है उसमें बार बार फ्रिक्शन होता है। फ्रिक्शन होने के कारण जो हमारा मिनिस्कस है वो भी इंजर्ड हो रहा है, हमारा लिगामेंट भी स्ट्रेच हो रहा है। जिसके बाद आप उठ के चलेंगे तो आपको दर्द आएगा। भले ही आपको इस टाइम पे दर्द नहीं आ रहा हो, लेकिन ये घुटना दर्द होने का बहुत बड़ा कारण है। तो इस तरह से बैठना हमारा सेकेंड मिस्टेक है, इस तरह से नहीं बैठना चाहिए। अगर आपको बैठना है तो इस तरह से अपने पैर को नीचे सपोर्ट करके सही तरीक़ा से बैठे। अब जानते हैं थर्ड मिस्टेक के बारे में। जो हमारा थर्ड मिस्टेक है वो हर कोई अपने अपने घर में लगभग लगभग करते हैं, जिसके लिए एक चेयर लेते हैं, चेयर पे इस तरह से बैठ के आगे में टेबल रख के इस तरह से पैर को सपोर्ट कर लेते हैं। ये रिलैक्स होने की पोजीशन है, बट ये पोजीशन गलत है। इस पोजीशन में जो हमारा हील है और बटक्स है दोनों सपोर्ट है, बट हमारे नी ज्वाइंट नीचे झूल रहे हैं। जो ग्रेविटी के वजह से हमारे नी ज्वाइंट नीचे खींचते जाते हैं और जो हमारा हैमस्ट्रिंग मसल्स है वो नीचे से पूरी तरह से स्ट्रेच हो जाते हैं। स्ट्रेच होने के साथ साथ जो हमारे लिगामेंट है उस पर भी तनाव आता है। जो नी ज्वाइंट है, नी ज्वाइंट बिल्कुल जो है सो लॉक हो जाता है। लॉक होने के कारण जो है बोन में आपस में फ्रिक्शन होता है, जिसके वजह से मिनिस्कस या कार्टिलेज डैमेज होता है। कई बार क्या करते हैं लोग इस पैर को ऊपर चढ़ ऊपर भी चढ़ा लेते हैं, यानी कि एक पैर सीधा रखेंगे और दूसरे पैर को ऊपर भी चढ़ा लेते हैं, जिसके वजह से और ज़्यादा लोड बढ़ जाता है।
तो ये गलत है, ये नहीं करना चाहिए। अगर आपको इस तरह से बैठना है रिलैक्स होने के लिए तो आप अपने स्टूल को थोड़ा सा आगे करें और अपने काफ मसल्स यानी कि घुटना तक सपोर्ट करें, घुटना तक स्टूल को सपोर्ट करें बिल्कुल इस प्रकार से। अगर आप वहाँ तक सपोर्ट कर देते हो तभी भी ठीक है, वैसे नी ज्वाइंट को थोड़ा सा फ्लेक्शन में रखना चाहिए। जो हमारा फोर्थ मिस्टेक है उसमें हम लोग इस प्रकार चेयर पे बैठ जाते हैं। चेयर पे बैठने के बाद पैर को इस तरह से मोड़ लेते हैं। पैर को इस तरह से मोड़ने पे हमारा जो लेटरल लिगामेंट है वो उसमें स्ट्रेच आता है और हमारे नी ज्वाइंट पे जो मीडियल साइड स्पेस है वो रिड्यूस हो जाता है, जिसके वजह से फ्रिक्शन होता है। फ्रिक्शन के वजह से अगेन हमारा मिनिस्कस डैमेज होता है। तो इस तरह से बिल्कुल नहीं बैठना चाहिए। अगर आपका भी हैबिट है इस तरह से बैठने का तो आप बिल्कुल इस तरह से नहीं बैठिए और अपने ज्वाइंट को स्वस्थ रखिए और बिल्कुल सीधा बैठे। जो हमारे नेक्स्ट मिस्टेक है उसमें कि हम लोग क्या करते हैं, इस तरह से बैठ करके, बैठने के बाद हम अपने लेग को नीचे से क्रॉस कर देते हैं। कई लोगों को मैंने इस प्रकार से भी बैठते हुए देखा है, पीछे लेग को क्रॉस करके इस तरह से बैठने का। ये बहुत ही गलत जो है सो पोस्चर है, इसमें नहीं बैठना चाहिए। इसमें बैठने से जो आपका आर्टरी है, वेन है, वो ब्लॉक हो रहा है, जो अगेन मिनिस्कस और लिगामेंट स्ट्रेच हो रहा है, मिनिस्कस में फ्रिक्शन हो रहा है। तो इस तरह से नहीं बैठे, ये मिस्टेक बिल्कुल ना करें। बैठना है पैर को सीधा करके बैठे और पैर को 90 डिग्री पे फोल्ड करके बैठे। यह है हमारा फाइव मिस्टेक जो Daly activity में हम लोग जाने अनजाने में करते रहते हैं। इस मिस्टेक को होने से रोकना है और अपने ज्वाइंट को स्वस्थ रखना है। नी ज्वाइंट के ऊपर इस वीडियो से पहले दो और वीडियो बनाए हैं, जिसमें जो पहला वीडियो है उसमें बताया गया है कि knee pain में क्या नहीं करना चाहिए। जो हमारा सेकेंड वीडियो है उसमें बताया गया है osteoarthritis के लिए knee pain के लिए बेस्ट एक्सरसाइज। तो उस वीडियो को आप लोग जा कर के ज़रूर देखें और वहाँ से देख करके एक्सरसाइज करें। आप हमारे वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि ये जानकारी औरों को भी मिले और इस तरह का मिस्टेक ना करें, अपने ज्वाइंट को सुरक्षित रखें। आशा करते हैं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आया हो। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।